आज मैंने अपनी बेटी के लिए इवनिंग स्नैक्स में बनाए क्रिसमस ट्री, जो कि पनीर के मैंने बनाए थे और उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद आए। तो मैंने सोचा क्यों ना ये रेसिपी मैं आप सबके साथ शेयर करूँ ताकि आपके बच्चे भी इस स्नैक को एंजॉय करें। तो सबसे पहले हम लेंगे पनीर। पनीर हम गर्म पानी में थोड़ा सा डाल लेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। जब हम पनीर को गर्म पानी में डालते हैं ना तो वो सॉफ्ट हो जाते हैं। तो पनीर को मैंने गर्म पानी में डाल के रख लिया। मैंने थोड़ी सी लिए चॉप्ड मेथी, इसको हम बारीक चॉप्ड कर लेंगे और मैंने लिए चकुंदर। चकुंदर को हम ग्रेट करके रख लेंगे। अब हम मेथी को थोड़ा सा रोस्ट करेंगे, घी नहीं डालेंगे, वैसे ही हल्का सा थोड़ा इसको ड्राई करेंगे हम, ताकि इसमें थोड़ा सा क्रंची टेस्ट आए और कड़वापन भी ना रहे। तो थोड़ा सा आप इसको ड्राई रोस्ट करेंगे, जब तक ये कम नहीं आपको दिखने लग जाती क्वांटिटी में, तब तक आप इसे रोस्ट करेंगे। जब हम ये थोड़ी कम दिखने लग जाएगी और ड्राई सिकुड़ने लग जाएगी, तब तक हम इसे रोस्ट करते रहेंगे। तो देखिए जो हमारी मेथी है वो सिकुड़ने लगी है और क्वांटिटी में भी हमें कम लग रही है, तो इसका मतलब ये बहुत अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। अब हम इसे निकाल के रख लेंगे चकुंदर के साथ ही सब। और हम अब लेंगे बेसन। बेसन हम बहुत ही कम लेंगे, एक चम्मच लेंगे। हमें बेसन बस डिप करने के लिए चाहिए, पनीर को हम डिप करेंगे। तो इसमें हम डालेंगे नमक, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा गरम मसाला और बहुत ही कम जीरा। हमें टेस्ट जो है वो पनीर का ज़्यादा चाहिए और मेथी का, तो इसलिए हम इसमें ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे। और इसको बहुत ज़्यादा हम पानी डाल के ऐसे घोल बना लेंगे, बहुत ही पतला, ठीक बिल्कुल नहीं रखेंगे। अब हम पनीर लेंगे और पनीर को हम ट्री की शेप में कट करेंगे। जैसे हमारा क्रिसमस ट्री होता है उस शेप में हम इसे कट करेंगे। देखिए इसका साइज़ छोटा बड़ा आप अपनी पसंद से कर सकते हैं। तो ये मैंने छोटे ही रखे हैं। तो ये हमारी सारी शेप के जो क्रिसमस ट्री हैं वो कट गए, कोई छोटा है कोई बड़ा है। अब हम इसे बेसन में करेंगे डिप, और डिप करने के बाद इसमें हम मेथी जो है वो पेस्ट करेंगे। देखिए आप ऐसे टर्न ओवर कर देंगे हमारी पनीर की स्लाइस को, तो मेथी जो है वो उस पर चिपक जाएगी। देखिए बहुत सुंदर हमारा क्रिसमस ट्री लग रहा है। अब हम चकुंदर से इसकी जो साइड्स हैं उसको डेकोरेट करेंगे। देखिए जब हम इसकी साइड्स में ये चकुंदर जो है बीट रूट पेस्ट करेंगे तो बहुत ही सुंदर लगेगा। देखिए अट्रैक्टिव सा, और बच्चों को बहुत पसंद आएगा। देखने में ये इतना सुंदर लगेगा कि उनका खाने का मन करेगा।
देखिए, ग्रीन और रेड का कॉम्बिनेशन कितना अच्छा लग रहा है और बेस हमारा वाइट है। बहुत सुंदर सा हमारा क्रिसमस ट्री है, वो जो रेडी हो गया है। देखिए, कितना सुंदर लग रहा है ये। तो आप ऐसे सभी हमारे जो क्रिसमस ट्री हैं, उन्हें डेकोरेट कर लेंगे। तो हमारे जो क्रिसमस ट्री हैं, वो सारे रेडी हो चुके हैं। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में। अब हम तवा लेंगे और इसे हल्का सा, बहुत ही हल्का सेकेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे बिल्कुल करारा नहीं बनाना है। बहुत ही हल्के से हम इसे दोनों साइड से सेकेंगे। घी मैंने पहले ही लगा दिया था। आप थोड़ा सा घी लगा के रखेंगे पहले ही तवे पे और इन्हें एक एक करके ऐसे रख देंगे और दोनों साइड से हम इन्हें सेकेंगे। लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है। बहुत ज़्यादा सेकेंगे तो ये हार्ड हो जाएँगे। ये देखिए, अब हमने बस इन्हें फ्लिप कर देना है, पलट देना है और दोनों साइड से हमें इन्हें इक्वली सेकना है। क्योंकि जो हमारी मेथी है वो ऑलरेडी रोस्टेड थी तो हमें उन्हें तो पकाना नहीं है। देखिए थोड़ा थोड़ा मैंने इनको पकाया और हमारे ये पक के रेडी हो चुके तो हमारे क्रिसमस ट्री देखने में लग रहे हैं बहुत ही सुंदर, खाने में भी बहुत टेस्टी लगेंगे। तो इस क्रिसमस आप ये स्नैक्स ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने गेस्ट को सर्व करिएगा। तो merry Christmas to all, bye bye and take care, enjoy.
Gannu का है ये? ओके। ये भी गन्नू का? ये किसका? ये मम्मा का?
मम्मा।
ओ हाँ, आप खा लो।
मम्मा।
हम्म।